बच्चों पहले तो इसका मतलब समझो आप सभी बुक का कुईस्चन बाद में कर लेना वन अपान अंडरूट सेवन दिया है न इसमें क्या करना है हरों का परमेई करण करना है हरों का क्या करना है परमेई करण हरों का पर्मेई करण देखो ऐसे तो लिखा है पर्मे करण इंग्लिस में इसे अभी मैंने बताया ना आपको क्या बोलते हैं रेस्नल लिखना है उसके बाद आई एंजी लगा देना रेस्नलाइजिंग ठीक है लिखो रेस्नलाइजिंग ठीक है ओके चलो इतना करो कि इसमें आई एंजी लगा दो कि ऐसे ही तो होगा ना भाई इंग्लिस मिला लो थोड़ा सा आई एस आई एंजी होगा ओके मतलब समझो कि हमें करना क्या है बाकि कि स्पेलिंग हो गएरा तो तुम लोग सही कर लोगे इसका मतलब क्या है देखो बच्चों जब इस तरह के कोईश्टन हमें दिये हों कहीं भी हमारा इसका में परपज यही होता है मुख्य उद्देश से एक मात्र यही होता है कि हम हर में अंडरूट का जो चिन लगा है उ जिससे की कल्कुलेशन करना आसान हो जाए बस इसका एक उद्देश होता है इसके अलमा और कोई उद्देश से नहीं होता है तो बच्चों सबका उत्तर आ रहा है ना सबको समझ में आ रहा है देखो समझो इधर साइड में समझो तो प्रिये बच्चों यह हरों का परम्या से ही क्या करोगे उपर गुड़ा करोगे उपर नीचे जैसे रूट 7 है तो रूट 7 से ही हम क्या करेंगे उपर नीचे मल्टीपल करेंगे बस अंडरूट 7 का जब 1 में मल्टीपल करेंगे तो यह 7 ही होगा अंडरूट के साथ में ही रहेगा रूट सेबन का रूट सेबन में जब करेंगे बच्चों तो यह रूट 49 हो जाएगा तुम्हें पता है और नीचे तक दिख पा रहे क्या मुझे थोड़ा सा इसमें देखना पड़ेगा बाई हरी वों बच्चा पढ़ाई कर लो तुम का है मुझे बना रहे हो तुम्हें कौन सा दर्द हो रही है बोलो क्यों दर्द हो रही तुम्हें इसको अगर हम आगे बढ़ाएं उधर जगा नीचे कम है तो यह देखो साथ आ जाएगा बस यही अंसर हो गया इसका मुख्य परपज यही था कि नीचे से आपको अंडरूट हटा देना है इस उत्तर में और इस कुईस्चन में कोई अंतर नहीं है कोई अंतर नहीं है बच्चों देखो मैं बता रहा हूं जो हमारा अंसर आया है यह न इससे हम फिर से कुईस्चन ला सकते हैं पता है कैसे ला सकते हैं देखो संजो कि इतना आया ना 7 को हम क्या लिख सकते हैं बच्चों बताओ 7 को हम भाइयाद लिख सकते हैं under root 7 into 7 कि नहीं बोलो लिख सकते हैं और इससे हम इसको काट सकते हैं one upon under root 7 यह फिर से आ जायेगा तो परमेई करन करने का इतना ही मतलब होता है कि आसमान नहीं मतलब आसमान तक जाना तो है लेकिन लोट के फिर दर्थी पर आना है अब परमेई करन करने का यह मतलब नहीं कि तुम ऐसा परमेई करन करता हो कि जो उत्तर आये उससे फिर कुश्चन आये ही एक बात ध्यान रख तब सही है नहीं तो नहीं सही है जैसे देखो यह आंसर आया था इससे मैंने फिर से questions लाकर आपको दिखा दिया सब को समझ में आ जल्दी बोलो यास जिसको नहीं आया नो सभी बच्चे बोलो हरसित अन्मोल रहो आपने बताया ही नहीं टेबल कहां तक याद करें अन्मोल बेटा जहां तक तुम्हारा मन करें याद कर लो कम से कम 20 तक कम से कम 20 तक याद कर लो ठीक है अब चलो आगे देखो अगर भाई हम आप लोग का सिर्फ कमेंटी पढ़ेंगे तो पढ़ा नहीं पाएंगे इसलिए हमारी कोसिस होती है कि आपको आगे भी पढ़ाया जाए और इसलिए बहुत कम कमेंट पढ़ते हैं तो आप लोग यह मत सोचा करो कि हमें नहीं दे उतारो चलो तो सिकेंड पार्ट उतारो राजकुमार तिवारी पूनम देखो जो देर में आये हैं उनको नहीं समझ में आयेगा रीट की क्लास पीब्यार स्टेडी अपली केसन में है उसमें जाके आप्टेट वाला जॉइन करो वो सब के लिए हैं अगला तो इसमें का सिक कि इसमें यॉषा कि श् συν पार्ट है चालीखो लिखो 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 ये ग carenak नो कि पर मेय करन करना हैं जब देखुआ हैं हां यह एक से गनालायक है हालो पूलिए बताओ जानना क्या वो बताओ कलास चल रही ना अभी आपकी यह पूछ रही है तुम्हें कितनी बार बताया जा इसके पहले सर ने तुम्हें बताया था तीन बार तुम्हारा फोन उठाया था फिर तुम कर रहे वाट वारा अभी कितना फीस नहीं हुआ यूटूब पे फिरी चल रहा है आके तुम भी देखो एक से गधे हैं आठ वार फोन किया था यह मैंद्र सर ने भी बात किया था इससे फिर भी कर रहा है डंडा किया जब से पढ़ा रहा हूं आठ बार किया पता नहीं कहां से आ जाते हैं यह भाय झाल अभी उसी में तो हूं आभी उसी में हूं ठीक है उस टाइप का कुछ और कुष्टन दिया घाए ठाएक कि उस ट्राइब का और कॉ स्ट दिया जा देखो जैसे इतना है इसमें कआ करना हिए तो भीया पहले वह कुषंचन ऑफ दिखेंगे ब हैले यह देख लो थाम हर का परीन निन रिंभान काम इसम二 है कि पहले हमारे हर तो समझो तो जितना नीचे है अंडरूट 3 है इतने से ही ऊपर गुड़ा करोगे और फिर नीचे भी उतने से ही गुड़ा करोगे बस यही तो करना होता है न यही करना होता है अब क्या करोगे अंडरूट 3 का अंडरूट 3 में गुड़ा कर दो अंडरूट 3 का जब अंडरू तो तीन का तो निकलेगा नहीं नौ का निकलेगा तीन हो जाएगा यह उत्तर आ गया समझ में आया मिस्टर भाइब हो सचीन कुमार बेटा तुम यूटूब का ढेर सारा लोगों नहीं लपेटोगे तब हो हम तुम्हारा कमेंट पढ़ेंगे समझ रहो ना बहुत ज्यादा कुड़ा कच्रा नहीं मिलाओगे तब भी हम समझ रहें तुम्हारी बात इसको छापो फटाफट छापो इसक्रीन साट ले लो दक्ष गुपता जी बहुत अच्छे हैं ठीक हैं बस आपी का तो इंतजार था चलिए तो सभी बच्चे जल्दी स सेशन को लाइक करो तुरंट देर ना करो और विल्कूल फ्री पढ़ने के लिए चैनल को अभी तुरंट सब्सक्राइब करो जल्दी करो देखो जब हम सामने से हट जाते हैं कुईश्चन करके तो तुम यह मत सोचा करो कभी तुमको मनाएंगे बेटा उतार लो उतार लो हम हटने के बाद में जब साइड हो तब तुम इसे स्क्रिंसाट ले लिया करो यह तो हम इरेज करेंगे क्योंकि हमरे पास टाइम जादा नहीं है देखो अब इसको समझो यह अलग टाइप का है वह बेचारा अकेला था यह जोडा में है हां डबल है यह सिंगल नहीं है तो हम इसी से गुडा करेंगे उपर अंडर रूट सेवन माइनस अंडर रूट सिक्स है ना लेकिन ध्यान रहे नीचे अगर दो पदों के बीच में चिन माइनस का है तो यहां पे तुम प्लस का लगाओगे बस चिन उल्टा रहेगा बस इतना ही करना है सबको समझ में आ रहा है ना प्रियंका जी आ रहा समझ में देखो समझो तो बच्चा यह ऐसे कर लिया ना इसमें किसी को कोई मुसीबत है तो बताओ जल्दी बताओ सबको समझ में आ रहा है फटा फट बोलो हां देखो सर्माव नहीं तुमारी साधी बिया होई के गउने नहीं आएगा तो बताया जाएगा बोलो कमेंट में हर किसी का देख रहा हूं बस बोल नहीं रहा हूं क्योंकि हमारे पास उतना टाइम नहीं कि मैं बोलू जब कुछ बोलने लाइक करोगे तो बोलूंगा मैंच वह साब्सक्राइब नहीं करें अगया तो संवार जसे कि तुम्हारा भी कमेंट आये इन सभी ऐगे बढ़ते हैं तो इस मिठ़ heute को आगे का अगया बढ़ते हैं बस देखते जाओ आगे चलो इसका multiple one में करोगे पूरा-पूरा तो कोई effect नहीं पड़ेगा तो root seven plus under root six उतना ही रहेगा बच्चा ये देखो under root seven minus six है under root seven plus six है यहाँ पर अगर तुम सुनो और समझो तो ये a minus b और a plus b का formula तुम कभी पड़े थे बोलो कितने को आता है आता है ना ये सूत्र आता है ना भाई थोड़ा सा उधर कट रहा है हलका समय इसको इधर खिसका लेता हूं अब इधर आजया का है को कट गया उधर देखो समझो ये सूत्र आप लोगोंने पढ़ा है बहुत पहले पढ़ा है बच्पन में पढ़े हो ना आप प्लस भी पढ़े हो तो ये होता है एका ही स्कॉयर माईनस बी का स्कॉयर बोलो होता है कि नहीं है सिवम सिंघ कोता ना बच्चा है चिराग होता है तो अगर enfant मालने Exodus इसको हम a-b मान ले इसको a plus b मान ले तो हम कह सकते हैं a का स्क्वाइर मतलब अंडरूट 7 का स्क्वाइर माइनस b का स्क्वाइर मतलब अंडर रूट 6 का स्क्वाइर देखो अगर ये भी तुम्हें नहीं आता है तो बच्चा तुम जीरो लेबल वाली गड़ित पढ़ो अभी अभी जीरो लेबल वाली पढ़ो रात नो बजे से हां चलो यह हो गया अब एक चीज समझो अंडरूट साथ का जब स्कॉयर करोगे तो अंडरूट उन्चास आएगा और अंडरूट जब 6 का स्कॉयर करोगे या तुम कुछ मत समझो इतना जानलो किसी भी संख्या पर अगर वर्गमूल लगा है अगर उसका स्कॉयर करते हैं त वर्गमूल का चिन हट जाता है बस यह इसमें से भी हट जाएगा इसमें से भी हट जाएगा दोनों नंगे हो जाएंगा समझ गया और फिर फाइनल में नीचे दिख रहा है आगे लिख सकता हूं आगे लेकिन मुझे रास्ता किलियर करनी पड़ेगी निशा यादो निशा मोईट सिंह आपको भी आ तो बच्चा यह हो जाएगा अंडरूट सेबन माइनस अंडरूट 6 इसमें से घटा हो गया तो वन आयेगा चाहे तो वन लिखो या नालिको कोई मतलब नहीं है अंसर उतना ही आएगा ठीक है लिख लो है कि समझ में आ रहे हैं कि बंसी कुपता राम राम बच्चा राम राम करन कुमार जो चल रहा है पहले उसे पढ़ बेटा ज्यादा तुमें खुझली नहीं हो हां जो पढ़ा है उसको नहीं पढ़ोगे साइंस कब चलेगा हिंदी कब चलेगा जैसे वह बताता नहीं कहानी कि अगर कहीं कोई परोजन पढ़ा है तो इनको बुलाया जाए ना तो अ आगे का प्लान पताऊ पूरा सब जो बच्चे नहीं लिख पा एत है वह इस क्रीन साट लें वीडियो को थोड़ा बएक करके झाए जो नहीं लिख पाये थे वीडियो को थोड़ा वाक करें उन्हें फिर से दिख जायेगा और रूतार ले ठीक हैं। आदित्य समझ में आ रहा है इरसाद खान आ रहा ना बच्चा नीरज मदेशिया जी बहुत अच्छे हैं ठीक है चलिए आगे समझिए नितेश कुछ वहाँ बच्चा पढ़ लो तो ठीक है नहीं पढ़ लो तो तुमको पटक देंगे उठाके जटक जाओगे जान लो चलो आगे देखो तीसरा पार्ट तीसरा पार्ट इमांदारी से बताना कि कौन कौन कर लेगा जूट मत बोलना इमांदारी से बताना कितना बच्चा इसको कर लेगा भई हां कवे नलायक तुम लोग पढ़ने के लिए नहीं आयो का देखो कुछ तो ऐसे ऐसे बेवपूफ है न लुकुल कमेंटी नहीं करते हैं हैलो पूजा कैसी हो तुम कहां से ओ तुम्हार घर कहां है ऐसे लग रहा है कि इनको कुछ करना है इनी लाइक में बस इनको यही करना है मतलब इनका उद्दे से यह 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 पैदा इसीलिए हुए है एक ठीरा लीजेंड एफ एफ इनको नहीं मालूम कि नहीं हम ब्लोक कर दें ते गायब हो जाएंगे हां इनको लग रहा है कि बस मेरा ही सब उच्छा है आप बेटा पठान खान पढ़ लो निट तुम्हें हम अंदर कर देंगे समझ रहो ना पढ़ लो पढ़ लो बस देखो बीच बीच से मैं स्क्रीन छोड़ता रहता हूं हडता रहता हूं इसलिए कि तुम्हें पूरा इसक्रीन क्लियर हो जाए दिखे और तुम छाप लो चलो तो इसको सभी बच्चे कर लेंगे सभी कर लेंगे न अगला इसमें क्या है अगला इसमें जो है वो भी ऐसे ही है अमिजश्ण कर दे अच्छाचा चलो ठीक है करी देता हूं वेरा तो काम ही है करना चलो तुम छापो बस दिभ्यांसुपाल सुमन हरसितकुमार है ठीक है बच्चा देखो हमें क्या करना है हर का परिमयी करना करना है तो सब से पहले हम जो भी कुश्चन दिया है उसे वैसे ही लिखेंगे इज्जत और मान सम्मान के साथ ये इसके बाद जितना हर में दिया है हमें क्या करना रिफनलाइजिंग करना है उतने से ही ऊपर नीचे मल्टीपल करेंगे लेकिन ध्यान रहे चिन अलग रहेगा अगर उसमें चिन प्लफ कि ऊपर का वन में मल्टीपल करोगे तो कोई एफिक्ट ना पड़ेगा वन में इसको वन में करोगे तो इतना ही रहेगा यह माइनस है तो यहां पे माइनस ही लगाना भूलना नहीं बहुत अभी अभी मैंने बताया था कि a plus b और a minus b बन रहा है बोलो बन रहा है कि नहीं ब मदलब अंडरूट 5 का स्कुायर माइनस B का स्कुायर मतलब अंडरूट 2 का स्कुायर है पस जो गई कहानी खतम इनको लाकy हम इधर Wind hasta आप Sam हम लेकिन उसमें अंडरूट भी लगा है वर्गमूल का चिंन भी लगा है तो वह संख्या डारेक्ट वैसे उतार जाती है यानि हम कह सकते हैं कि यह 5-2 हो जाएगा ठीक है तो फाइनल में हो जाएगा बच्चा यह इतना हो जाएगा इसके नीचे चाहे तो वन लिख लो क्योंकि रहे यार यह क्या हुआ कुछ गडबड हो गया अब और यह एक आता थो लेकिन इसको तो लिखना ही पड़ेगा चलो चाहप्लो मे знакомия कुछ आपको सबस्क्राइब करो अड़ेर ना करो जैसे ही चैनल सब्सक्राइब करोगे डेली आपको कलास का नोटिफिकेशन आएगा और आप घर बैठे पड़ पाओगे प्यार से अगर आपके घर में दो मोबाइल फोन है तो हम यही कहेंगे कि आप दोनों में सब्सक्राइब कर लो जितने जादा बच्चे सब्सक्राइब जा गिखेंगे उतनी बड़ी खें आपको और उतनी ब्हथरीन क्लास सांस की क्लास 15 जुलाई सुभा 7 बज़े से होने वाली है कि के साइंस की क्लास 15 जुलाई सुभा तसात बजे याद रखना सबी कि अगों सभी आओगे ना साइंस पढ़ने सुबह रे साथ बजे उठ जाओगे की नहीं हां अरे मूह धुल के आना गोवर लगा के नहीं सुबह उठ जाना च्शे बजे तभी तो साथ बजे पढ़ोगे यह नहीं कि मम्मी आके दो इलाद मारे तब उठो हां अपने शूठ आना साथ बजे चलो ठीक है, सब कुछ ओक है तो यह हो गया इसको मिटा दे देखो इसमें एक थी बचा इसको खुद से कर ले ना आजाद आहमद बेटा जो पढ़ा रहे हैं उसको पढ़ लो पहले बाबू जो पढ़ा रहे हैं पहले उसको पढ़ लो तुम चलो अब एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चों की किताब में यह कुश्चन मिल रहा था जिसके में मिल रहा था वो बोले हां जिसके में नहीं मिल रहा था वो बोले ना जल्दी बोलो फटाफ़ट उसके बाद फिर हम आगे तुम्हें कुछ नया देते हैं चलो कितने बच्चों की किताब में यह कुईस्चन मिल रहा था सीधा सीधा हां आप पको बताओ फटटवट बताओ ऑना यान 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 है मतलब यह लिख देना यह अनल एपन ना न मतलब यह न पार ना नी और अला य। आपन चलो हूं तो जो बच्चे अंचर्टे बुक्षर लिये हैं उनके में मिलेगा चाहे वह यूपी sweat up सबके में मिलेगा यह कुश्चन अंतर इतना होगा कि सिभेश वालों के बुक में इंङलीस में लिखा होगा यहां पर हिंधी में लिखा है लेकिन में मुख वर्ड जो हैना उनको इंग्लिस में भी बता रहा हूं तो आप मतलब तो समझी जाओगे हिंदी में हो या इंग्लिस में भी हो समझ जाओगे देखो बच्चा NCRT किताब है NCRT अगर तुम परमेई करण करना सीख गए न तो ऐसा नहीं कि प्राइबेट वाले बुक में तुम्हें कोई दूसरा रूल बताएगा नियम सीखो बस यह मत सोचो कि हमारे बुक में नहीं है तुमारे में आगे मिलेगा चलके मालो 1.5 में नही तुमारे किताब में क्योंकि पूरे देश में चाहे यूपी से ओंपी से हो राजस्थान से ओंदिली से हो भिहार से हो कहीं से हो और स्थाने के लिए इतना ही होता है चलो आगे तो यह आपका 1.5 खतम हो गया बच्चों एकसरसाइज 1.5 खतम हो गया अब आप लोग को लो एकसरचाइज 1.6 नpoints के एकसरसाइज 1.6 को खोलो सभी बच्चे फटा फट चलो कसे डारेक्ट कुछ्टन करवादें की घातां का नियम पढ़ाएं हां डाएक्ट कुछें करवादें की घातां का नियम पढ़ाएं कि देखो यहां पर कुछ चीज समझना जरूरी है अब है काय को बाग दिया भाग दिया अब है थोड़ा सा रुक जाओ मारकर इसके नीचे गुज गया यह अब है निकल जा भाईया निकल जा बाब्बु यह गिर गया नीचे इसके टेबल के कि देखो यहां पर आप लोगे हेडिंग डालो अगहातां के नियम को गातां को इंग्लिस में क्या बोलते है जानते हो कि eksponent बहुते हैं क्या ह है इनके रूल है यहां पर समझे लो हिंदी आ इंगलिस कोई भी लाइंगवेज में सब के काम का है 2 कि देखिए बच्चो यहां पर कुछ नियम आपको हम बताएंगे बस थोड़ा सजादा कुछ नहीं बताएंगे समझो जैसे अगर कोई भी दो घातांक वालिपद हैं जिनके कि क्या कर रहे हैं उनका गुड़ा कर रहे हैं अगर आधार समान है जैसे एक पावर यम इंटू एक पावर यन तो आधार समान होने पर गुड़ा करने पर घाते जुड़ जाती है ठीक है और अगर आधार समान है और इनका भाग हो रहा बच्चा तो ऐसी स्थिति में भाग करने पर घाते घड़ जाती है ये बात तुम बहुत ही ध्यान से समझ लो ठीक है इक्स्पोनेंट एंड पावर ठीक है बहुत अच्छी बात है तो मैं किवल पावर के बारे में अभी बात कर रहा हूं आप समझो यह हो गया इसके अलामा एक और होता है पिर यह बच्चा अगर एक पावर यम है और इंटू बी का पावर यम है मतलब समझो घातें इक्वल हैं लेकिन आधार अलग अलग हैं तो ऐसे इस्तिति में आधार आपस में एक में हो जाते हैं घात बहरे लग जाती है समझ गया ना बस कुछ important fact बताऊंगा जो तुम्हारे काम का है वाकी में ज्यादा बिना मतलब का बताऊंगा ही नहीं ठीक है एक बात और बता दें इन सभी बातों को आप DTL में देखने के लिए PBR study का अपलीकेशन डाउनलोड कर सकते हो अपलीकेशन में जा करके तुम बिल्कुल बड़े ही प्यार से सारी कलास देख सकते हो अगर यह यहां पर थोड़ा छोटा दिख रहा होगा इन्हें चापलो अभी आगे question में आएं अगला देखो बच्चा चवथा चवथा जैसे यह है वन अपान एक पावर माइनस का यम तो यह हो जाता है एक पावर यम यहां से तुमें यह समझ में आएगा कि अगर किसी भी नंबर में इस तरह से दिया जिसमें गहात माइनस में लगी है तो वह बराबर करोगे तो गह प्लिस हो जाएकि और एक बात बात और समझ लो य मुझे सम्झाना है अगर एक पावर यहां पर यन है जो कि माइनस में ध्यान देना ऑफ क्या यह माइनस में अ यह क्या थे माइनस में तीन एक मिनट रोक जाता हूं मैं कुछ और बताना चाहता हू brought ons एक मिनिट रुक जा एक मिनिट मैं ये बताना चाहता हूं कि अगर एक पावर माइनस का यन है तो इसे हम एक पावर वन अपान यन है से कर सकते हैं ठीक है समझ रहो ना ये घादांग के कुछ मोटे-मोटे नियम है जो अभी आपको काम देंगे आगे मिसलब बेटा तुम्हें ब्लाक कर देainen क्या चाहते हो तुम हं किया चाहते हो तुम्हें ब्लाक कर देन देखो पंदरा सीकेंड का टाइम दिया हूं तब हूं ये घंडा कर रहे हैं मैं इनको क्या बोलूँ twitter के लिए łओल्ड कराहूं ये केक को चले आगे बढ़ें इतना लिख लो जल्दी से स्क्रीन साट ले लो मैं सामने से हड़ जाता हूं जल्दी करो इस्क्रीन साट ले लो फटा फट चल भाई चल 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 जल जल्दी बताओ हो गया हां इस्क्रीन साट ले लो सभी बच्चे आगे बढ़ते हैं कि भाई मैं पोज में खड़ा हूं अच्छे से मेरा वी स्क्रीन साइट लेना तुम लोग बड़े गदहे हो जाने दो नहीं करूंगा आप चलो हो गया इसको मिटाता हूं अब हम चलेंगे एकसर साइट पर जो लिख लिए समझ लिए अच्छी बात है और जो नहीं लिखें उनकी काली माई मालिक है अब चलो हां अब मैं उन्हें क्या कह सकता हूं देखो अगर आप कोई भी चैप्टर पढ़ रहे हो अगर उसका कंसेप्ट आप सीख गए न तो आप सब कर ले जाओगे और जो कुईस्चन और किताब में मिलाने के चक्कर में हरान है उन्हें मैं इतना ही कहना चाहूंगा बच्चा नियम सीख लो नियम सीख लोगे तो त क्योंकि यूटूब पे देखोगे तो भाई बहुत सारी किताबें हैं बहुत सारे टीचर हैं बहुत सारे लेखक हैं तो सब पढ़ा पाना आसान नहीं है लेकिन एक पैटर्न होता है सिलेबस होता है अगर हम सिलेबस पढ़ा रहे हैं तो तुम सिलेबस सीखो बस समझ रहो आप संक्या पद्धती क्या है आपके पाठे करम का हिस्सा है खक्छा नौका मैं संक्या पद्धती पड़ा रहा हूं नंबर सिस्टम अब नंबर सिस्टम के बारे में अगर तुम्हें नालज हो जाएगी तो तुम किसी भी किताब से पढ़ो सब में से मैच करेगा समझ रहो चलो जितने भी आप छात्र अभी सेशन को लाइक निकिए बच्चा तुरंद लाइक करो तब भी बताऊंगा आगे अब चलो जल्दी करो भई ऐसे माज़ा नहीं आती बिल्कुल भी दिल नहीं करता है तुरंद करो देर नहीं एक भी मिनट देर ना करो फटापट लाइक करो तुरंद और जो चैनल सब्सक्राइब नहीं करें वो कमेंट नहीं कर पा रहें हो काफी छटफटा रहें तडप रहें भई तुमारी तडप मैं समझठ पा रहा ह। लेकिन तूमशन बन मैं 결ऻि actual नि 64 का पावर एक बटा दो इसकी कोपड़ी पर एक बटा दुई लगा है समझो अभी कुछ लोग नहीं करें, मुझे पता है कौन नहीं करा है बच्चा कल की कलास में नहीं जुड़ पा होगा, याद रखना समझ रहो ना तो फटा फट जल्दी करो देर ना करो तो ठीक है, सब कुछ आगे बढ़ें, चलें मस्त चल रहा है ना सब कुछ चलो देखो ये नया चैप्टर है बच्चों मैं तो बोल रहा था कि फटा फट सभी लाइक करते में आगे बढ़ता और एक बात याद रखना कलास पढ़ने के बाद में अभी अगर पढ़ रहे हो तो अपने दोस्तों में, अपने वाटसाप ग्रूप में, फेस्बुक में हर जगा इंस्टाग्राम में लिंक को जरूर सेर करना कलास की जिससे कि हर कोई पढ़ सके और हम आपको सारे सब्जेक्ट बिल्कुल फ्री में पढ़ा सके यूटूब पे कोई कोचिंग नहीं करना तुम्हें कहीं नहीं जाना है घर बैठे पढ़ना सिर्फ मोबाइल रिचार्ज करना है बात को मजा भी लेना चेटिंग भी करना बात करना सब हैं सब कुछ करना साथ में पढ़ाई भी कर नाया ममी बापा का मोबाइल मॉबाइल मंखकर लाए हो तो भाइया पड़ने के बाद देदेना यूच्छ पाउलट है नहीं लें रूसा बेटा जीन पाउल तुम्हारा बिना सब्सक्राइब के कमेंट ही नहीं आथा हूं वो तो मुझे पता है चलो तो अब इसको हाल करना है कैसे करेंगे यहां से समझो भी साल प्रजापती ठीक है ना सिक्स्टीफोर है न ये बताव मुझे ये चीज जानते होनों कि ने दूम सभी जानते हो फैक्टर करना गुड़नखंड करना सभी जानते हो अ बच्चा कि नहीं जानते हो बताव जानते हो ना चलो ठीक है फटा फट चलो चलो एक मिनेट थोड़ा से रुख जाओ भाई जानते हैं तो चलो हम फिर से आ गये हैं थोड़ा सा जिश्टर हो जाता है पानी वाले आए हुए थे और कोई आज है नहीं सब गये हैं घर और आजाएंगे सब लेकिन मुझे तो सब कुछ जहला है ना यहां पर चलो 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 देखो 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 बच्चा तो यह तुम्हें मालूम है कितनी बार गाया छे बार कितनी बार गाया छे बार तो हम लिख सकते हैं 64 को दो का घाट छे बोलो लिख सकते हैं कि नहीं हां लिख सकते हैं यह यहां पर माउस पकड़ने जा रहे हैं बड़ा गदा यार तू देखो यह क्या हो गया एक बटा दो तो बच्चा इससे तुम ऐसे लिख सकते हो दो और इसकी घाट छे और यह एक बटा दो यहां पर समझो यह घातो घातों की आपस में रडाई होगी यह कट जाएगा फाइन समझ में आया चल्दी बोलो यास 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 सभी को आया चलो फटा फटा बोलो कि चलो तो यह आपका फाइस्ट पार्ट इसमें का हो गया बच्चा इसमें का सिकेंड पार्ट देख लो राजा सिकेंड पार्ट क्या कह रहा है थार्टी टू इसकी पावर वन अपान फाइफ इसको समझो एक बात बताओ अगर 32 का गुड़नखंड करें जैसे 64 का करे थे यह करे थे इसमें छे बार दो आया था तो 32 में कितनी बार दो आएगा भई 32 में कितनी बार आएगा देखो समझो यहां पर समझो यह जो दात निकाल रहे ना बेटा मंजन उन्जन कर लिया करो है दात में तो लगाया हुआ है तुम निकाले जा रहे हो बड़ा बड़ा चलो सिकेंड पार्ट देखो देखो मैं इधर उधर जब डोलता हूं ना तुम छ ना लिया करो संडे संडे यह देखो यहां पर समझो कि दोका घाद यह पांच हो जाएगा अब मैं नहीं बताऊंगा काहे हो जाएगा बच्चा देखो अगर तुम बत्ति फिले लू बाकी मिटा दो यह हमें बत्तिसकाई करना था तो कितनी बार पांच बार हुआ पांच जाएगा है और यह एक वतापांच ठिक है अब देखो समझो भाई सिंपल सा है तू ऐसे ही लिख लोगे और यह फाइब ऐसे ही रहेगा इसकी खोपड़ी पर होपडी पर चड़ा रहेगा इंटू यह वान अपां फाइब याद रखना वान पान अफाइब आईसे लिखन पांच से पांच कड़ जाएगा इसार फाइनल में कितना आएगा दो गगात एक आए कैसा चाहे लगाँ चाहे ना लगाँ मेरा मन दो उत्तर आएगा और यह आंसर वाला ए लिखा हूं नहीं तो तुम कुछ और समझ रहे हो कितना है गदो चिराग आरा समझ में समीक्षा कुमारी रवीष रंजन ललित पब्ज लाइट इस्टीमर दिख्षा सबको समझ में आया चापलो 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 जल्दी जल्दी से अरे कम से कम कुछ चापा तो करो तेजी से चलो निशा यादव आरा समझ में आसीज कुमार सबको समझ में आरा बच्चा चलो देखो एक बात में बार बार बताता हूं ये कलास साम को साथ बज़े से रोज होती है बिल्कुल फ्री होती है अपने सभी दोस्तों को बता दो कि पूरा कोर्स फ् हो मिट्टी इट्टी में खोपड़ी में गोफर लगा ओर नहीं मुझे सारी मोबाइल चाहिए जितनी घर में सब में चलाया को विडिएयो समझ रहोना सारी मोबाइल में एक साथ वीडियो चलना चाहिए और उसके बाद पिर जितने ज़्यादा बच्चे देखेंगे ना उतना ही बेहतरीन कलास आपकी हम चलाएंगे यूटूब पे विल्कुल फ्री चलो तो यह अभी तक दो पार्ट हुआ ना तीसरा पार्ट का अंसर अब तुम सब बताओगे एक लिक अब मैं नहीं बताने वाला हूँ एक सो पचीस इसकी घात है बच्चा एक बटा तीन क्या है वन अपान थ्री चलो इसका अंसर बताओ कितना आएगा प्रीति सिंग बोल रही मेरा भी अभी देख रहा है काफी समझदार हो आप लोग काफी प्रोग्रेस कर लियो हम लोग पीछे निकल गए थे बई चलो ठीक है बहुत अच्छी बात है बीफ जी अब सब लोग देखो बस लात खाने से बचे रहना घर वालों से बाकी सब ठीक है कहीं तुम्हारे पापा न देख रहे हूं चलो यह हो गया अब देखो इसका अंसर मैंने पूछा कोई बताया अब है मोधी बही मोधी जी प्रफ आ गए बहुत अच्छी बात है जय हो हुजा संकेत छितेंद्र विसाल नितीज भाई कि को ठीक है चलो तो बहुत बच्चे बता है किसका अंसर 5 आएगा कितना आएगा फाई पाईगा चलिए ठीक है बहुत अच्छे तो हां पाँ आएगा ठीक है सही है ये बच्चा इसमें का सीकेंड वाला है नहीं पहिले वाला है तो इसको कर लोगे हलो की बताऊं कौन-कौन चाहता है कि मैं बताऊं engaание ब्यों चाहता है कि मैं कि बताऊं क्या कहे रहे हो हूँ आइ मैं चलो देखो बच्चा से समझो है कि इसको भी वाइसे करना है सिंपल सा अ 122 पूर या कि 125 को हम लिख सकते हैं क्या इसकी घाथ 3 ज़ा दसलिजे ने सहीung यह वैसे ही रहेगी फाइनल में जब हम कोष्टा खोलेंगे ति यह गात तीन और यह एक वटा तीन ऐसे हो जाएगा इसका तीन से तीन कट जाएगा बराबर पांच की घात एक आएगा और मैं पांच की घात एक लिखता नहीं हूं उससे कोई मतलब है नहीं तो पांच सबको समझ में आया इक्ता भारती आया समझ में निप्पू तुमको भी आ गया ना रितिक नीरज चलो तो यह आपके हो गए पहला का सारा पार्ट हो गया दूसर कना का शुरू करें हम सब लगवा देंगे एक एक पार्ट लगवा देंगे तुम छाप लो सब लेकिन सटर्डे को टेस्ट होगा अगर टेस्ट में ना बता पाए तो फिर क्या करेंगे जानते हो सटर्डे को टेस्ट होगा याद रखना हर सटर्डे टेस्ट होता है एबरी सटर्डे पर तेक सट्रडे टेस्ट होगा कुषचन लमबर दूसरा का पहला पार्ट आजाओ एकसर्साइज तृब 1.6 प्रस्ना वली 1.6 प्रस्नात नम्बर 2 पार्ट नम रवन इसका अंसर कितना आएगा जल्दी बताओ सभी बच्चे देर ना करो भाई पांच गंटा मत लगाया करो यार ऐसे बिल्कुल मज़ा नहीं आती जानलो अगर तुम लोग कलास को फटा-फट लाइक करो ना ज्यादा बच्चे आजए अभी 200 बच्चे पलस हो जाए ना देखो हम इस कलास को आज पार कर देंगे पूरा नौ बजे तक पढ़ा दें फटा-पट एक बार काम करो आप लोग एक बार सेर करके आओ जो नहीं नहीं साथ ही आए तो आज मेरा मन चला दू नौ बजे तक धाई गंटा पढ़ा दू पूरा एक चैप्टर हो जाए बन वाला आज जितना मेथ पढ़ोगे उतना आएगी याद रखना जितना पढ़ोगे परिसान कर दिया मुझे कि पोलो चल रहा है ना किया बताऊं यार ये इंटरनेट वाले बीच बीच में डिस्टरब कर देते हैं सारा दिमाग चाट लेते हैं सारा दिमाग खराब कर देते हैं चेतन आनंद ठीक है चल गया देखो दोसों के लगबग पहुंच गये थे सब बच्चे लेकिन सारा मूड खराब कर दिया मतलब एकदम दिमाग डिश्टरब कर दिया इंटरनेट इसको मैं आज हटाता हूं ये रेल वायर का इंटरनेट है कोई मतलगवाना मैं ये बोल रहा हूं हां रेल वायर का वाइफाई है कोई भी मतलगवाना ये ब्रडबेंड बड़ा घटिया है बीच-बीच में डिश्टरब कर देता वही और कई दिन किया ये चलो क्या बताऊं है बच्चे तो ढेर सारे भाग गए कहां गया बहां बोलता हूं कि थोड़ा सा अगर इंटरनेट गड़बड करता है तो मत जाया करो मत जाया करो फिर भी निकल लिए चलो ठीक है मैं इसको बता देता हूं जाओ इसको पढ़ना है पढ़ लो देखो बच्चा से 9 x2 upon 3 है तो 9 को हम लिख सकते हैं 3 का पावर 2 का क्यों किरा होता है कि लिख सकते हैं क sprac анै shirt और बाहर से क्यार दूबटा तीर बाहर से क्या है लिटर पानल में गों कटेगा ही नहीं यहीं था कोईश्चन कुछ और था तीन बटा दो था ओ यह उल्टा है कि यह तीन बटा दो था भाई तभी तुम्हें सोचा है थ्री अपांट टू है इसको लिखो ठीक है तो फाइनल में हम इसे लिख सकते हैं तीन कगाद दो और ब्रेकट के बाहर वाला जो तीन बटा दो है ऐसे यह दो से दो कट जाएगा कि तीन कगाद तीन तीन तरिकर नौ तरिक 27 इसका अंसर आएगा कि किसी को कोई समस्या नहीं होने चाहिए